हेलो फ्रेंड, तो बैचलर्स बिगनर्स या जो लोग अकेले रहते हैं ना, वो ये वीडियो ज़रूर देखें। अगर आपका पनीर भुर्जी खाने का दिल कर रहा है तो सिर्फ पाँच मिनट में ये ज़बरदस्त और आसान तरीके से बना के आप तैयार कर पाएंगे। आपको बहुत पसंद आने वाली सबसे सिंपल और आसान तरीके की ये पनीर भुर्जी चलिए बना लेते हैं। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे पनीर चाहिए। तो ये मार्केट वाला पनीर है, दो सौ ग्राम पनीर है। अच्छे से मैंने इसको वॉश कर कर अब एक फ़ाइन वाला ग्रेटर लिया है, इसे ग्रेट कर लिया है। अब हाथों से भी ऐसे बारीक बारीक कर सकते हैं, पर ग्रेट करके लेंगे ना, उससे उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, जो मैं आपको बता रही हूँ। हार्डली फाइव मिनट में बन के तैयार होगी। आप देखिए ध्यान से। तो मैंने यहाँ दो सौ ग्राम पनीर को अच्छे से ग्रेट कर लिया है, राइट। अब हमें क्या करना है, उसके साथ एक Onion लेना है। तो मैंने एक मीडियम साइज़ का Onion ले लिया था, जिसको मैंने ऐसे क्या किया, बारीक बारीक चॉप कर लिया था। एक Tomato लिया था, उसको भी मैंने फाइनली चॉप किया है। एक चम्मच Ginger Garlic paste लेंगे, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। और एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट है, वो मैं आपको लास्ट में बताऊंगी। तो मैं इसको सरसों के तेल में बनाती हूँ, बढ़िया टेस्ट भी आता है। तो एकदम देसी तरीके से आप बनाइए। तो एक चम्मच सरसों के तेल में एक चम्मच मैंने जीरा डाला है। उसके बाद आप फ्लेम का ध्यान रखिए, कोई चीज़ जल्दी नहीं चाहिए, तो आपको लो फ्लेम करना है और प्याज डालना है। उसके बाद प्याज डालकर फ्लेम को मीडियम रख देना है और अच्छे से प्याज को भुनेंगे। साथ में हम यहाँ पे Ginger Garlic paste भी डाल देंगे। तो प्याज के साथ क्या होगा ना, ये अच्छे से भुन जाएगा और सारा कच्चापन इसका निकल जाएगा, ठीक है। इसको अच्छे से पहले भुनना है हमको लो से मीडियम फ्लेम में। तो अगर आपको ये लगता है पनीर भुर्जी बनाना बहुत टफ है, क्योंकि पनीर भुर्जी बनाने के बहुत सारे तरीके हैं, बेसन वाली, दही वाली, तो ये सबसे सिंपल तरीका है जो कि बैचलर्स, बिगनर्स या जो लोग अकेले रहते हैं वो ज़रूर बना सकते हैं। अब उसके लिए आपको क्या करना है, एक टमाटर जो लिया था ना, वो टमाटर भी डाल देंगे। तो बहुत ज़्यादा टमाटर नहीं डालना है। उसके बाद यहाँ पर डालना है हल्दी पाउडर और साथ में आपको डालना है Red Chilli Powder. अब आप Red Chilli Powder नहीं खाते हैं तो आप इसके जगह ग्रीन चिली यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आपने टमाटर डाला है तो नमक आपको ज़रूर डालना है। तो बस इसको हम पहले अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करके हमको टमाटर को इतना अच्छे से मैश करना है। तो मैंने क्या किया है, पहले मिक्स करने के बाद इसको एक मिनट के लिए के ऊपर ढक दिया है। ढकने के बाद आप देख सकते हैं अच्छा सा ऑयल सेपरेट हो गया है और जो हमारा टमाटर और सबका मसाले का कच्चापन था ना, वो निकल गया। यह है सीक्रेट इंग्रेडिएंट Pav Bhaji Masala. बस आपको ये एक चम्मच Pav Bhaji Masala डालना है और आपको कोई मेहनत करने की ज़रूरत ही नहीं। अच्छे से मिला के इसको एक मिनट पका लेंगे और आप देखेंगे आपका जो पनीर भुर्जी होगा ना, बहुत ही ज़बरदस्त बन के तैयार होगा। तो पनीर भुर्जी बनाने के बहुत सारे तरीके हैं, ये सबसे सिंपल और आसान तरीका है। तो जो लोग पनीर भुर्जी खाना चाहते हैं और बहुत सिंपल तरीके से बिना मेहनत के सिर्फ पाँच मिनट में पनीर भुर्जी बना के तैयार करना चाहते हैं, इस तरीके से बना सकते हैं। पनीर डाल के अच्छे से मिक्स करना है पहले लाइट हैंड से। और ये देखिए अभी ना इसका ऑयल सेपरेट होना बहुत ज़रूरी है, तो अभी हमें क्या करना है, भाई भुर्जी तो बनके तैयार है, पर सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप्स है कि यहाँ पे आपको धनिया की पत्ती डालना है और डालकर पहले अच्छी तरीके से इसको मिलाना है। मिलाने के बाद अब क्या है ना, आप देखोगे अभी ये ड्राई ड्राई लग रहा होगा। इसको क्या करना है, सिर्फ हमको एक मिनट के लिए इसको ढक देना है, ठीक है। और अभी आप देख सकते हैं कितना अच्छा से ये ऑयल सेपरेट कर दिया है और आपकी देखते ही देखते मिनटों में ये पनीर भुर्जी बनके तैयार हो गई है। तो चॉपिंग का प्रोसेस छोड़ के सिर्फ पाँच मिनट में ये बनके तैयार होगी। इतना ज़बरदस्त लगता है। इसको गर्मा गर्म आप रोटी के साथ खा सकते हैं, आपको राइस के साथ सूखा सब्जी खाना पसंद है उसके साथ खा सकते हैं। टेस्ट की गारंटी मैं लेती हूँ, आपको बहुत पसंद आने वाली है। जो पनीर भुर्जी आप बनाते हैं ना, तो उससे तो बहुत ही अच्छी बनेगी। अगर आपको नहीं आती, बाकी आप इसे अच्छी बना सकते हैं। तो आप ज़रूर कमेंट करके बताएं कि आपको कैसी लगी। पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, पेज से देख रहे हैं मेरे पेज को भी फॉलो करें। तब तक।